जहां एक तरफ आईपीएल का मौजूदा सीजन अपने पूरे शबाब पर है, वहीं BCCI ने आईपीएल दो हज़ार तेईस से लेकर दो हज़ार सत्ताईस तक के लिए media rights का टेंडर जारी करने का ऐलान कर दिया है। आईपीएल के media rights के लिए ई नीलामी बारह जून से शुरू होगी। लेकिन इन सब में सबसे बड़ी बात यह है कि आईपीएल के दो हज़ार तेईस से लेकर दो हज़ार सत्ताईस तक के जो media rights हैं, उससे BCCI को पैंतालीस हजार करोड़ की भारी भरकम रकम कमाने की उम्मीद की जा रही है, क्योंकि इस बार टीवी और ओटीटी पर मैच दिखाने के लिए BCCI अलग अलग राइट्स बेचने की प्लानिंग कर रहा है। स्टार के साथ ही कई कंपनियां आईपीएल media rights खरीदने की रेस में शामिल हैं, जिससे इन राइट्स के लिए एक नई होड़ मच सकती है। अभी आईपीएल की ब्रॉडकास्टिंग राइट्स स्टार स्पोर्ट्स के पास है, जो दो हज़ार बाईस सीजन के साथ ही खत्म हो रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि आईपीएल के अगले पांच सीजन के लिए media rights बेचकर BCCI को कैसे हो सकता है हजारों करोड़ का फायदा, कौन सी कंपनियां हैं रेस में शामिल, दुनिया में सबसे महंगे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स वाली स्पोर्ट्स लीग कौन सी है और इन सारे स्पोर्ट्स की लिस्ट में आईपीएल कहां स्टैंड करता है। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु सिंह और आप देख रहे हैं Khabar Bebak. BCCI ने आईपीएल के पांच सीजन यानी दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस के media rights के लिए इनविटेशन टू टेंडर यानी आईटीटी जारी करते हुए कहा कि पहली बार आईपीएल media rights की ई नीलामी होगी, जो बारह जून से शुरू होगी। इन टेंडर को दस मई तक खरीदा जा सकता है, जिसके लिए नॉन रिफंडेबल अमाउंट पच्चीस लाख रुपए प्लस जीएसटी की रकम जमा करानी होगी। आईपीएल में BCCI और टीमों के लिए कमाई का सबसे बड़ा जरिया media rights है। आईपीएल की कुल कमाई में से करीब सत्तर परसेंट हिस्सा इसी से आता है। आईपीएल की शुरुआत दो हज़ार आठ में हुई थी। इसके पहले media rights सोनी ने दो हज़ार सत्रह यानी दस सीजन के लिए खरीदे थे। इसके लिए सोनी ने आठ हज़ार दो सौ करोड़ रुपए खर्च किए थे। दो हज़ार अठारह में ये राइट्स फिर बिके और इस बार BCCI को इसके लिए लगभग दुगनी कीमत मिली। स्टार स्पोर्ट्स ने दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार तेईस यानी पांच साल के लिए आईपीएल ब्रॉडकास्टिंग राइट्स को सोलह हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में खरीदा। अब दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस यानी पांच सालों के लिए फिर से आईपीएल ब्रॉडकास्टिंग राइट्स बिकने हैं। हालांकि इस बार इन राइट्स को BCCI एक ही पैकेज के बजाय चार अलग अलग पैकेज में बांटकर बेचेगा। चार अलग अलग पैकेज में राइट्स बेचने से BCCI को कई गुना ज्यादा कीमत मिलने की उम्मीद है। साथ ही इससे एक से ज्यादा कंपनियों के पास इन राइट्स को खरीदने का मौका होगा। तो अब समझ लेते हैं कि ये media rights या ब्रॉडकास्टिंग राइट्स आखिर क्या होते हैं। ब्रॉडकास्टिंग राइट्स को अक्सर media rights भी कहा जाता है। जब कोई कंपनी किसी स्पोर्ट्स लीग को चलाने वाली संस्था से उस लीग के मैचों को दिखाने का अधिकार एक तय पीरियड और तय रकम में खरीदती है तो इसे ही media rights कहते हैं।
इसे एक एग्जाम्पल से समझे तो पिछले पांच सालों से आईपीएल के मैच सिर्फ स्टार स्पोर्ट्स के चैनल और उसके डिजिटल प्लेटफॉर्म हॉटस्टार पर ही ब्रॉडकास्ट होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि स्टार ने पांच सालों के लिए इन राइट्स को BCCI से सोलह हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में खरीदा है। अब जान लेते हैं कि BCCI आखिर कौन से वो चार पैकेजेस में आईपीएल के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स को बेचने वाला है। BCCI इस बार IPL media rights को चार अलग अलग पैकेज या बंडल में बेच सकता है, जिसमें टेलीविजन और डिजिटल राइट्स अलग अलग रखे जाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की पच्चीस मार्च को हुई बैठक में यह फैसला लिया गया था। अब तक एक ही कंपनी को ये सारे राइट्स मिलते थे। अलग अलग पैकेज में राइट्स बेचने का फैसला BCCI ने एडवाइजरी फर्म के पी एम जी की सलाह से लिया है। इसके तहत पैकेज ए में टेलीविजन राइट्स, पैकेज बी में डिजिटल राइट्स, पैकेज सी में नॉन एक्सक्लूसिव स्पेशल कैटेगरी यानी अठारह मैचों का बंडल और पैकेज डी में बाकी दुनिया के लिए ब्रॉडकास्टिंग राइट्स शामिल हो सकते हैं। साथ ही इस बार ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कई ब्रॉडकास्टर को कंसोर्टियम बनाकर एक साथ बोली लगाने की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी हाल ही में विलय करने वाले सोनी और जी को एक साथ बोली लगाने का मौका नहीं मिलेगा, बल्कि उन्हें अलग अलग बोली लगानी होगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक BCCI के खुद के आकलन के मुताबिक ये राइट्स चालीस से पैंतालीस हजार करोड़ रुपए तक में बिक सकते हैं। एक अनुमान के मुताबिक अकेले आईपीएल के टेलीविजन राइट्स के बीस हजार करोड़ रुपए में बिकने का अनुमान है, तो वहीं डिजिटल राइट्स से भी कम से कम इतने ही पैसे मिलने की उम्मीद है। पिछले कई सालों में हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम सहित कई ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के आ जाने से इन इंटरनेट बेस्ड प्लेटफॉर्म्स की लोकप्रियता कई गुना बढ़ गई है। ओटीटी यानी ओवर the top ऐसे डिजिटल प्लेटफॉर्म हैं जहां यूजर्स को केबल ब्रॉडकास्ट या सैटेलाइट के बजाय इंटरनेट के जरिए कंटेंट मुहैया कराया जाता है। Hotstar, Sony Liv, Amazon Prime, Zee five O T T के ही एग्जाम्पल्स हैं। अभी आईपीएल के प्रसारण अधिकार भले ही स्टार के पास है, लेकिन अगले पांच सीजन के लिए लगने वाली बोली में उसे कई बड़ी कंपनियों से टक्कर मिलने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आईपीएल के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स खरीदने की रेस में देश और विदेश की कई बड़ी कंपनियां शामिल हैं। स्टार के अलावा इन राइट्स को खरीदने की रेस में सोनी, जी, Facebook की parent company Meta, Amazon, YouTube और रिलायंस जैसी दिग्गज कंपनियां शामिल हैं। पिछले कुछ सालों में टीवी के साथ साथ ओटीटी जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर भी आईपीएल देखने का चलन तेजी से बढ़ा है। ऐसे में BCCI को नए media rights में डिजिटल राइट्स के भी टीवी राइट्स जितना ही महंगा बिकने की उम्मीद है। भारत के पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स में नेटफ्लिक्स, स्टार का हॉटस्टार, जी का जी फाइव, अमेजॉन का अमेजॉन प्राइम और सोनी का सोनी लिव शामिल है। इन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के बीच आईपीएल मैचों के डिजिटल राइट्स खरीदने के लिए होड़ मच सकती है।
BCCI जिस तरह media rights को अलग अलग पैकेज में बेचने के मूड में है, उससे यह भी हो सकता है कि दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस के दौरान टीवी पर आईपीएल कोई और कंपनी दिखाए और ओटीटी यानी डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मैच दिखाने का अधिकार किसी और कंपनी के पास हो। यही नहीं, भारत के बाहर बाकी दुनिया में मैचों को दिखाने का अधिकार भी किसी और कंपनी को मिल सकता है। अब आईपीएल से जुड़ा ये फैक्ट जानकर तो आपके होश ही उड़ जाएंगे। क्या आप जानते थे कि BCCI भले ही आईपीएल के जरिए मोटी कमाई करता हो, पर उसे टैक्स के रूप में एक पैसा भी नहीं देना पड़ता है? अगर आप ये बात जानते थे तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अभी के अभी इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। दरअसल आईपीएल के जरिए देश में क्रिकेट का प्रचार करने के लिए BCCI को इनकम टैक्स के सेक्शन ट्वेल्व ए के तहत आईपीएल की कमाई पर टैक्स देने पर छूट मिली हुई है। दो हज़ार सोलह सत्रह में रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल में BCCI को आईपीएल पर मिलने वाली टैक्स छूट को खत्म किए जाने की अपील की थी, लेकिन नवंबर दो हज़ार इक्कीस में ट्रिब्यूनल ने यह अपील खारिज करते हुए BCCI के पक्ष में फैसला सुनाया था। देश का खेल बजट दो हज़ार बाईस तेईस के लिए तीन हज़ार बासठ करोड़ रुपए है। वही माना जा रहा है कि आईपीएल के अगले पांच साल के media rights पैंतालीस हजार करोड़ रुपए तक में बिक सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो देश के खेल बजट की तुलना में आईपीएल के सिर्फ media rights ही खेल बजट से करीब पंद्रह गुना ज्यादा हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अकेले आईपीएल के media rights से होने वाली कमाई देश के कुल खेल बजट से कई गुना ज्यादा है। अब समझ लेते हैं कि फिलहाल स्टार स्पोर्ट्स आईपीएल के ब्रॉडकास्टिंग राइट्स के लिए सोलह हजार करोड़ रुपए खर्च करके आखिर कितना कमा लेता है। आईपीएल ब्रॉडकास्टिंग राइट्स पर सोलह हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा खर्च करके भी स्टार स्पोर्ट्स मुनाफे में ही रहने वाला है। अब सवाल उठता है कि आखिर स्टार आईपीएल के मैच दिखाकर पैसे कैसे कमाता है। दरअसल आईपीएल दिखाने वाली कंपनियां दो तरीके से पैसे कमाती है। पहला एडवर्टाइजमेंट दिखाकर और दूसरा सब्सक्रिप्शन से। आईपीएल में अब तक हर सीजन में साठ मैच खेले जाते थे, लेकिन दो हज़ार बाईस में आठ से बढ़कर दस टीमें होने के बाद मैचों की संख्या बढ़कर चौहत्तर हो गई। मैच बढ़ने का मतलब है कि इसे दिखाने वाले यानी ब्रॉडकास्टर की कमाई भी बढ़ेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक आईपीएल के हर मैच में दस सेकंड के एडवर्टाइजमेंट के लिए स्टार दस से बारह लाख रुपए चार्ज करता है, यानी हर सीजन में एडवर्टाइजमेंट से स्टार मोटी कमाई करता है। इसके अलावा हॉटस्टार पर मैच देखने के लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, जिसका हर यूजर के लिए सालाना चार्ज मिनिमम पांच सौ रुपए है। आईपीएल दो हज़ार अठारह में स्टार को टीवी और डिजिटल पर एडवर्टाइजमेंट और सब्सक्रिप्शन के जरिए पच्चीस सौ करोड़ रुपए की तगड़ी कमाई हुई थी। वहीं दो हज़ार इक्कीस में स्टार की कमाई का आंकड़ा दोगुना होकर लगभग पांच हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए हो गया।
माना जा रहा है कि स्टार सोलह हजार करोड़ रुपए खर्च करके भी अच्छा खासा मुनाफा कमाएगी। आईपीएल की टेलीविजन व्यूअरशिप यानी इसे हर सीजन में देखने वालों की संख्या अब करीब चालीस करोड़ तक पहुंच चुकी है। दो हज़ार अठारह के बाद से ये लगातार बढ़ती जा रही है। दो हज़ार उन्नीस के बाद कोरोना के दौर में इसमें कुछ गिरावट तो आई थी, लेकिन इसके फिर से तेजी से रफ्तार पकड़ने की उम्मीद है। अब समझते हैं कि ब्रॉडकास्टिंग राइट्स के लिहाज से आईपीएल दुनिया में कहां स्टैंड करता है। सबसे महंगे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स के लिहाज से दुनिया की दूसरी स्पोर्ट्स लीग की तुलना में आईपीएल दुनिया में चौथे नंबर पर है। इस मामले में अमेरिका की नेशनल फुटबॉल लीग पहले, इंग्लैंड की प्रीमियर लीग फुटबॉल यानी ईपीएल दूसरे, मेजर लीग बेसबॉल तीसरे और आईपीएल चौथे, जर्मनी की फुटबॉल लीग बुंडेसलीगा पांचवें और अमेरिका की नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन छठवें नंबर पर है। खास बात यह है कि सबसे महंगे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स के मामले में टॉप पर मौजूद एन एफ एल में बत्तीस टीमें हैं और हर सीजन में दो सौ छप्पन मैच खेले जाते हैं, जबकि अभी तक आईपीएल में सिर्फ आठ टीमें थी और हर सीजन में साठ मैच ही खेले जाते थे। बीसीसीआई के सेक्रेटरी जय शाह ने कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि दो नई टीमों और ज्यादा मैचों के आयोजन से आईपीएल नई ऊंचाइयों पर पहुंचेगा। अब जब इतनी मोटी कमाई होगी तो ये भला नीचे जा भी कैसे सकता है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और I B C twenty four के YouTube channel Khabar Bebak को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।